ब्रह्मचर्य महिमा। ब्रह्मचर्य जीवन का सार एवं तत्व है। दूध में घी का जो स्थान है, तिल में तेल का जो महत्व है, गन्ने में रस का जो स्थान है, शरीर में वीर्य का भी वही महत्व एवं स्थान है। अतः जिस प्रकार एक जौहरी अपने मूल्यवान हीरों की रक्षा और देखभाल करता है, उसी प्रकार प्रत्येक व्यक्ति को हीरे और मणियों से भी मूल्यवान अपने वीर्य की संभाल रक्षा करनी चाहिए। निष्ठापूर्वक ब्रह्मचर्य के पालन से पुट्ठे दृढ़ बनते हैं, स्नायुओं में बल और शक्ति आती है, शारीरिक, बौद्धिक और आत्मिक गुणों का विकास होकर जीवन में नव यौवन, नव ज्योति एवं नव चेतना का संचार होता है। शरीर तेजोमय बन जाता है, जीवन आनंदमय हो जाता है, मुखमंडल पर अलौकिक आभा और ओज और तेज दृष्टिगोचर होने लगता है। स्मरण शक्ति भी विलक्षण हो जाती है। अठारह बीस वर्ष के युवक के मुखमंडल पर एक विशेष आभा होती है। हमने देखा है कि काले व्यक्ति के चेहरे पर भी गुलाबी छटा छा जाती है। संसार में सबसे भयंकर वस्तु क्या है? संसार में ऐसी कौन सी वस्तु है जिसका नाम सुनते ही बड़े बड़े योद्धा भी भयभीत होकर कांपने और थर्राने लगते हैं? उत्तर है मृत्यु। इस मृत्यु का नाम सुनकर विश्व विजेता नेपोलियन बोनापार्ट कांप उठता है। मृत्यु को अपने समक्ष उपस्थित देखकर महमूद गजनवी का हृदय दहल गया था। मृत्यु का समय निकट जानकर सिकंदर महान के छक्के छूट गए थे, परंतु मृत्यु ब्रह्मचारी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ब्रह्मचारी हंसते और मुस्कुराते हुए मृत्यु का आलिंगन करता है। सुप्रसिद्ध क्रांतिकारी राम प्रसाद बिस्मिल को जब फांसी दी जाने लगी तो उनसे पूछा गया, आपकी अंतिम इच्छा क्या है? उन्होंने निर्भयतापूर्वक उत्तर दिया, I wish the downfall of British Empire. मैं अंग्रेजी अंग्रेज राज्य का सर्वनाश चाहता हूँ, यही मेरी अंतिम इच्छा है। यह कहकर उन्होंने हंसते हैं और मुस्कुराते हुए फांसी के फंदे को अपने गले में डाल लिया। वैदिक धर्मोद्धारक क्रांति के अग्रदूत आदित्य ब्रह्मचारी महर्षि दयानंद के पावन चरित्र को कौन नहीं जानता। जीवन के अंतिम समय में महर्षि को कालकूट विष दिया गया। वह विष इतना घातक एवं भयंकर था कि किसी साधारण व्यक्ति को दिया जाता तो एक या दो मिनट में ही उसका प्राणांत हो जाता, परंतु वारे महर्षि, आप उस हलाहल विष का पान करके भी एक मास तक शरीर धारण किए रहे। महर्षि के शरीर के अंगों से ही नहीं, रोम रोम से विष फूट निकला था।
आंखों की पुतलियां तक में छाले हो गए थे। जो उन्हें देखते थे उनकी सहन शक्ति की सराहना करते थे। अत्यंत भयंकर वेदना होते हुए भी महर्षि मुख से आह तक नहीं निकालते थे। मृत्यु आती थी परंतु वे ठोकर लगाकर उसे दूर धकेल देते थे। एक समय तक उन्होंने मृत्यु को दूर ही रखा। दीपावली के दिन क्षौर कर्म कराया, फिर स्नान आदि से निवृत्त होकर ईश्वर स्तुति प्रार्थनोपासना के मंत्रों का गान किया और हे ईश्वर तेरी इच्छा पूर्ण हो, तूने अच्छी लीला की कहकर अपने प्राणों को त्याग दिया। उन्होंने हंसते हंसते मृत्यु का आलिंगन किया। भारतवर्ष का ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो भीष्म पितामह के नाम से अपरिचित हो। आपने अपने पिता की एक छोटी सी इच्छा को पूर्ण करने के लिए आजीवन ब्रह्मचारी रहे। इस ब्रह्मचर्य का ही प्रभाव था कि कौरव पांडव युद्ध में एक सौ बहत्तर वर्ष के भीष्म पितामह प्रतिदिन दस सहस्त्र सेना का संहार करके अपने शिविर में लौटते थे। उनकी तीखी मार से पांडव विचलित हो गए। दसवें दिन शिखंडी को आगे करके अर्जुन ने उनके ऊपर वह बाण वृष्टि की, उनके सारे शरीर को गोद डाला। उनके शरीर का एक एक इंच स्थान भी ऐसा नहीं था जहां तीर न लगे हों। जब वे सरसैया पर गिर गए तो उन्होंने पूछा, सूर्य दक्षिणायन है या उत्तरायण? उन्हें बताया गया कि इस समय सूर्य दक्षिणायन है। उन्होंने फिर पूछा, सूर्य को उत्तरायण आने में कितना समय लगेगा? वहाँ उपस्थित लोगों ने बताया, बहत्तर दिन। भीष्म जी ने कहा, अच्छा, जब तक सूर्य उत्तरायण में नहीं आ जाएगा तब तक मैं अपने प्राण नहीं छोड़ूंगा। इतिहास इस बात का साक्षी है कि भीष्म पितामह बहत्तर दिन तक अपने प्राणों को रोके रहे और सरसैया पर लेटे हुए पांडवों को मनोहर उपदेश भी देते रहे। यह है ब्रह्मचर्य का प्रबल प्रताप। वेद का संदेश है, ब्रह्मचर्य तपसा देवा मृत्यु मुपाघ्नत। अथर्ववेद ग्यारह पाँच उन्नीस। ब्रह्मचर्य रूपी तप के द्वारा विद्वान लोग मृत्यु को भी मार भगाते हैं। महर्षि दयानंद और भीष्म पितामह इसके ज्वलंत उदाहरण हैं। श्री हनुमान जी बजरंगबली एवं महावीर हनुमान कैसे बने? ब्रह्मचर्य का पालन करके ही उन्होंने महान बल और शक्ति संचय की थी। ब्रह्मचर्य से शारीरिक बल की प्राप्ति होती है। महर्षि दयानंद कहा करते थे कि एक चने चबाने वाला परंतु ब्रह्मचारी मांसाहारी से अधिक श्रेष्ठ होता है। जिन्होंने ब्रह्मचर्य का सेवन किया, अपने वीर्य की रक्षा की, उन्होंने अद्भुत बल और शक्ति प्राप्त की।
प्रोफेसर राममूर्ति के नाम से भी सभी परिचित हैं। उन्होंने ब्रह्मचर्य के बल पर ऐसे ऐसे अद्भुत खेल दिखाए कि भारत को ही नहीं समस्त संसार को आश्चर्यचकित कर दिया। चार सूत आधा इंच मोटी लोहे की जंजीरों को तोड़ देना तो उनके लिए साधारण सी बात थी। हाथी को वो अपने छाती पर चढ़ा लिया करते थे। एक साथ दो दो कारों को रोक देते थे। एक बार आप इंग्लैंड में मोटर रोकने का प्रदर्शन कर रहे थे। एक अंग्रेज ने कहा, जिस मोटर को आप रोक रहे हैं यह ठीक नहीं है, मैं अपनी मोटर मंगवाता हूँ, उसे रोक कर दिखाइए। प्रोफेसर राममूर्ति मुस्कुराए और कहा, बहुत अच्छा। अंग्रेज की मोटर आ गई, उसे चलाने भी वे स्वयं ही लगे। अंग्रेज महोदय ने अपनी पूरी शक्ति लगा दी, परंतु गाड़ी एक इंच भी आगे न बढ़ सकी। अंग्रेज अपना सा मुँह लेकर रह गया। इस शारीरिक शक्ति का रहस्य ब्रह्मचर्य ही था। महर्षि दयानंद की हुंकार में ही इतना बल था कि हिंसक पशु दुम दबाकर भाग जाते थे। महर्षि की सिंह गर्जना को सुनकर अच्छे अच्छे गुंडे कांप जाते थे, यहाँ तक कि उनका मूत्र और पुरुष भी निकल जाता था। शारीरिक और आत्मिक बल के साथ बौद्धिक बल की प्राप्ति भी ब्रह्मचर्य से ही होती है। ब्रह्मचारी सूक्ष्माति सूक्ष्म और गहन तम विषयों को शीघ्र समझ लेता है तथा उन्हें धारण भी कर लेता है। जो ब्रह्मचारी नहीं है वह परमेश्वर को भी प्राप्त नहीं कर सकता। उपनिषद का उद्घोष है, नायात्मा बलहीने न लभ्य। बलहीन शक्ति रहित अब्रह्मचारी उस परमात्मा को प्राप्त नहीं कर सकता। ब्रह्मचर्य के निष्ठापूर्वक सेवन से स्त्री पुरुष में के प्रजनन संबंध रोग दूर हो जाते हैं। एक बार एक मुसलमान जिसके कोई संतान नहीं थी, महर्षि दयानंद के पास आया और उनसे संतान प्राप्ति का उपाय पूछने लगा। महर्षि ने कहा, एक वर्ष तक ब्रह्मचर्य का पालन करो, ब्रह्मचर्य से उसके यहाँ संतान हो गए। इस घटना से ब्रह्मचर्य की महिमा का तो पता लगता ही है, साथ ही महर्षि के ऋषित्व का भी पता चलता है। महर्षि संसार का उपकार करना चाहते थे, उन्हें किसी संप्रदाय से ईर्ष्या द्वेष नहीं था। यदि वे मुसलमान का कल्याण चाहते तो कह देते, खूब मैथुन किया करो, जल्दी संतान उत्पन्न हो जाएगी। वेद में ब्रह्मचर्य की महिमा इन शब्दों में प्रकट की गई है। यदा बध्ननं दाक्षायण हिरण्यं सतानिकाया सुमनस्यमाना तत्ते बध्नाम्यायुषे वर्चसे बलाय दीर्घायुत्वाय सत शारदाय। अथर्ववेद एक पैंतीस एक।
ओज, तेज, बल, शक्ति, साहस एवं पराक्रम प्रदान करने वाले, एक सैकड़ों सेनाओं का बल देने वाले, जिस वीर्य को उत्तम मन वाले शिव संकल्प से युक्त मनुष्य धारण करते हैं, हे मनुष्य, सौ वर्ष के दीर्घ जीवन के लिए तेज और ओज के लिए उसी वीर्य का मैं तेरे लिए आधान करता हूँ। मंत्र में कहा गया है कि जो मनुष्य ब्रह्मचर्य का पालन करता है उसमें सैकड़ों सेनाओं का बल आ जाता है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने ब्रह्मचर्य का पालन कर इस अद्भुत बल को प्राप्त किया। जब श्री राम वनों में विचर रहे थे तब एक दिन शूर्पणखा नाम की कुटिया में पहुंची, राम की कुटिया में पहुंची और राम के साथ विवाह करने का प्रस्ताव किया। श्री राम ने विनोद के लिए लक्ष्मण को और लक्ष्मण की ओर इशारा कर दिया। श्री लक्ष्मण ने कहा, मैं तो दास हूँ, तुम राम के पास ही जाओ। शूर्पणखा ने सोचा, यह सीता मेरे और श्री राम के बीच में बाधक है, यदि इसे समाप्त कर दिया जाए तो मेरा कार्य बना हुआ। ऐसा सोचकर वह सीता की ओर झपटी। तब श्री राम के आदेश से लक्ष्मण जी ने उसके नाक और कान काट लिए। शूर्पणखा ने पंचवटी की सीमा पर ठहरे हुए अपने भाई खर और दूषण से शिकायत की। अपनी बहन के अपमान का बदला लेने के लिए खर और दूषण ने चौदह हजार चौदह सहस्त्र सेना लेकर श्री राम पर आक्रमण किया। एक और श्री राम अकेले और दूसरी ओर खर दूषण सहित चौदह हजार सेना। एक ब्रह्मचारी ने चौदह सहस्त्र राक्षसों को थोड़ी देर में समाप्त कर डाला। यहाँ ब्रह्मचर्य का ही प्रभाव था। लीजिए अब महाभारत काल की एक घटना पढ़िए। जब वारणावर्त जला दिया गया था तब पांडव इधर उधर घूमते हुए एक चक्रा नगरी में पहुंचे। कुछ समय वहां निवास किया। वहां पता लगा कि द्रौपदी का स्वयंवर होने वाला है, अतः ये सब उसमें सम्मिलित होने के लिए पांचाल नगरी की ओर चले। चलते हुए रात्रि के समय ये लोग एक विशाल सरोवर के पास पहुंचे। जब ये उस सरोवर को पार करने का उद्योग करने लगे तब चित्ररथ गंधर्व जो वहां विहार कर रहा था बोला, रात्रि में इन सरोवरों पर गंधर्वों का अधिकार होता है, अतः तुम इसे पार नहीं कर सकते। परंतु अर्जुन ने तो पढ़ा था वीर भोग्या वसुंधरा, पराशर स्मृति एक पाँच नौ, अर्थात वीर पुरुष ही संसार का उपभोग कर सकता है। अर्जुन ने उसे युद्ध के लिए ललकारा। भयंकर संग्राम हुआ। चित्ररथ अर्जुन के तीखे बाणों की मार को सहन न कर सका। वह परास्त होकर आकाश मार्ग से भागने लगा। अब तो अर्जुन ने इस प्रकार बाण वृष्टि की कि वह बाणों के व्यूह में फंसकर ऊपर भी न जा सका। जब वह चारों ओर से घिर गया तब अर्जुन ने उसे पकड़ लिया। उस समय चित्ररथ ने कहा, ब्रह्मचर्य परो धर्म सचापि नियतस्त्वयि यस्मात् स्मादहं पार्थ रणे अस्मिन् विजितसत्त्वा।